Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास 11 से एक और इम्पॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है बर्थ, और इस चैप्टर के जो राइटर हैं उनका नाम है ए जे क्रॉनिन। तो ये जो चैप्टर है ये ए जे क्रॉनिन के द्वारा लिखा हुआ एक नॉवल जिसका नाम है द सिटाडेल से एक्सट्रैक्ट किया गया है, यानी कि ये ए जे क्रॉनिन के द्वारा जो लिखा हुआ नॉवल है उसका एक पार्ट है, उसका एक अंश है। और ये जो स्टोरी है ये एंड्रयू मैंशन के अराउंड रिवॉल्व करती रहती है, जिन्होंने जस्ट अपना ग्रेजुएशन जो है वो कंप्लीट किया है मिडिल स्कूल से। तो उन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद अपना जो प्रैक्टिस है उन्होंने शुरू किया है और वो एकदम न्यू प्रैक्टिशियन है। तो ये जो स्टोरी है ये हमें बताती है कि उनकी एक गर्लफ्रेंड थी जिसका नाम था क्रिस्टीन, उसके साथ उनका जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा ही ख़राब चल रहा था, यानी कि उसके साथ उनका काफ़ी ही बुरा वक्त चल रहा था। इसके बावजूद भी एक न्यूली प्रैक्टिशियन होने के बाद भी और उनका टाइम ख़राब होने के बाद भी वो कैसे जो और सुजैन के चाइल्ड को इस दुनिया में लाने में मदद करते हैं। तो ये है हमारा चैप्टर का इंट्रोडक्शन। तो चलिए चैप्टर का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो हमारा ये जो चैप्टर है ये कुछ ऐसे शुरू होता है जब एंड्रयू अपने घर पर पहुंचते हैं रात को करीब 12 बजे, तो वो देखते हैं कि जो मार्गन जो है उनकी स्मॉल क्लिनिक और उनके घर के एंट्रेंस के बीच में जो सीढ़ियाँ थी उससे बार-बार ऊपर और नीचे आ जा रहा था। जब उसने एंड्रयू को देखा, यानी कि जब जो ने, जो कि एक ड्रिलर था, ड्रिलर यानी कि जो ड्रिलिंग कंट्रोल में ड्रिल करने का काम करते हैं, यानी कि फ्लोर वगैरह को ड्रिल करते हैं, तो जब जो ने एंड्रयू को देखा तो उसने राहत की सांस ली। तो जब जो मार्गन डॉक्टर एंड्रयू को देखता है तो वो उनसे कहता है कि वो उन्हें देखकर कितना खुश है, और वो कहता है कि वो एंड्रयू के लिए करीब एक घंटे से इंतज़ार कर रहा है, और वो कहता है कि उसकी जो वाइफ है वो बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन में है और वो एक बेबी को जन्म देने वाली है। तो वो डॉक्टर को कहता है कि आप उसे एग्ज़ामिन करने के लिए चलिए। तो ये सुनते ही एंड्रयू को अपनी पिछली रात की याद आती है जो कि उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड क्रिस्टीन के साथ बिताया था, और वो जो रात है वो बहुत ज़्यादा ही बेकार थी, बहुत ही काफ़ी ही अनप्लेजेंट रात थी। तो इसके बावजूद भी वो बिना टाइम वेस्ट किए वो जो को बोलते हैं कि तुम वेट करो, तब तक मैं अपना बैग जो है वो लेकर आता हूँ। तो जब वो अपना बैग लेकर आते हैं तो वो दोनों नंबर 12 बेलिना टेरेस की तरफ वॉक करने लगते हैं, चलने लगते हैं, जहाँ पर जो की वाइफ थी।
तो वो जो रात थी वो बहुत ही कूल नाइट थी और आसपास का जो स्ट्रीट था वो बहुत ज़्यादा ही साइलेंट था, जिसकी वजह से वो और भी ज़्यादा मिस्टीरियस लग रहा था। एंड्रयू जो कि ज़्यादातर full of life and spirit थे, यानी कि वो बहुत ज़्यादा ही उनमें एनर्जी रहा करती थी, लेकिन आज वो बहुत ज़्यादा ही साइलेंट थे और थके हुए थे। एंड्रयू को कोई आइडिया नहीं था कि ये उनकी रात जो है वो कैसे जाने वाली है और क्या-क्या उनके साथ होने वाला है। तो वो दोनों चुपचाप चलते रहते हैं जब तक कि वो अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच नहीं जाते। जब वो लोग पहुंच जाते हैं तो जो जो है वो उनसे कहता है, एंड्रयू से कहता है कि आप अंदर जाइए, मैं अंदर नहीं जाऊंगा। लेकिन वो एंड्रयू के ऊपर अपना फुल कॉन्फिडेंस दिखाता है। जो का जो वॉइस था उसे वो बहुत ज़्यादा ही टेंस और अंडर प्रेशर लग रहा था। तो अब एंड्रयू जो है वो अकेले गेट से अंदर चले जाते हैं और वो स्टेयर्स से ऊपर जाते हैं। स्टेयर्स जो थी वो बहुत ज़्यादा ही छोटी थी और वो एक बेडरूम के पास पहुंच जाते हैं। वो बेडरूम जो है वो बहुत ज़्यादा ही लग्जरियस नहीं था, लेकिन वो साफ़ सुथरा था। तो रूम के अंदर जो मॉर्गन की मदर इन लॉ थी जो कि सत्तर के करीब थी, सत्तर साल के करीब, और उनका एवरेज हाइट था और उनका ग्रे हेयर था। उनके पास ही मिडवाइफ थी। मिडवाइफ यानी कि दाई जो होती है जो बच्चे के देखभाल के लिए आई हुई थी। तो जो मिडवाइफ थी वो भी एल्डरली एज की थी और वो दोनों यानी कि जो मॉर्गन की मदर इन लॉ और जो मिडवाइफ थी वो दोनों मिसेस मॉर्गन के बाजू में बैठे हुए थे और वो एंड्रयू का, डॉक्टर एंड्रयू का इंतज़ार कर रहे थे। तो जो स्वीट ओल्ड लेडी थी यानी कि मिसेस मॉर्गन की जो मदर थी वो एंड्रयू को अ कप ऑफ टी देती है और वो एंड्रयू को बैच कह के एड्रेस करती है। तो ये जो वर्ड है इसे हम अफेक्शन शो करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो जब एंड्रयू रियलाइज़ करते हैं कि ये जो ओल्ड लेडी है वो बहुत ज़्यादा ही परेशान थी ये सोचकर कि कहीं ये डॉक्टर जो है ये केस छोड़कर भाग ना जाए, तो एंड्रयू उन्हें परेशान देखकर एक छोटी सी स्माइल देते हैं और उन्हें कंफर्ट करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि वो ये केस छोड़कर नहीं जाएंगे। और एंड्रयू जो है वो सोचते हैं कि ये जो ओल्ड लेडी है ये इस बात से परेशान है कि कहीं ये जो डॉक्टर है ये केस छोड़कर ना भाग जाए। तो इससे ये पता चलता है कि वो जो लेडी थी वो बहुत ज़्यादा ही चालाक थी और उसके पास बहुत ज़्यादा ही एक्सपीरियंस था।
तो डॉक्टर एंड्रयू जो है वो डाउन स्टेयर्स किचन में चाय पी रहे थे और वो फिज़िकली और मेंटली एकदम एग्जॉस्टेड थे क्योंकि लास्ट नाइट क्रिस्टिन के साथ उनका जो अनप्लीजेंट मीटिंग हुआ था उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा ही फिज़िकली और मेंटली डिस्टर्ब्ड थे। तो वो जानते थे कि अगर वो घर जाकर सोने की भी कोशिश करेंगे तो वो एक घंटे की भी नींद नहीं ले पाएंगे। ऑल दो वो इस लाइन में, इस प्रैक्टिस में न्यू थे, तो उनको पता था कि ये सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा ही क्रिटिकल है और इसे अटेंड करना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी है। तो स्ट्रेंजली वो थोड़ा सा एक्टिव महसूस करते हैं और वो डिसाइड करते हैं कि वो इस केस को हैंडल करेंगे और वो इस जगह को छोड़कर तब तक नहीं जाएंगे जब तक कि उनकी जो ड्यूटी है वो ख़त्म नहीं हो जाती। जब तक वो अपनी ड्यूटी को फुलफ़िल नहीं कर लेते वो इस जगह को छोड़कर नहीं जाएंगे। तो अब जो एंड्रयू है वो ऑलमोस्ट एक घंटे के बाद ऊपर जाते हैं मिसेस मॉर्गन को चेक करने के लिए। तो जब वो चेक करके वापस आते हैं तो वो किचन फायर के सामने बैठ जाते हैं। और ये रात का वो टाइम था जब आसपास सब कुछ एकदम स्टिल हो गया था, सब कुछ एकदम साइलेंट हो गया था और उन्हें क्लॉक के टिकिंग की आवाज़ सुनाई दे रही थी और बाहर से उन्हें जो के फुटस्टेप्स की आवाज़ सुनाई दे रही थी। तो जब वो किचन में बैठे हुए थे तो मिसेस मॉर्गन की जो मदर है वो उनके सामने बैठी हुई थी और वो ब्लैक ड्रेस पहनी हुई थी। वो कॉन्स्टेंटली एंड्रयू को, डॉक्टर एंड्रयू को अपनी चालाक आंखों से देख रही थी और उन आंखों में एंड्रयू के लिए और उन आंखों में आशाएं भरी हुई थी। तो पिछली रात क्रिस्टिन के साथ उनका जो अनप्लीजेंट मोमेंट बीता था उसकी वजह से उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा ही उलझन सी हो गई थी और वो अभी भी बहुत ज़्यादा डरे हुए थे उस इंसिडेंट के बारे में सोचकर जो कि कार्डिफ स्टेशन पर हुआ था। वो सोचने लगते हैं अपने फ्रेंड्स के बारे में और उन सभी चीज़ों के बारे में जो कि एक इंसान जो है लव और मैरिज में फ़ेस करता है, उन सभी बैड एक्सपीरियंस के बारे में वो सोचने लगते हैं। फिर वो एक वुमेन के बारे में सोचते हैं जिसका नाम था ब्रामवेल, जिसको वो बहुत ज़्यादा ही प्यार करते थे लेकिन उसने उन्हें चीट किया था। फिर वो एडवर्ड पेज के रिलेशनशिप के बारे में सोचने लगते हैं जो कि एक डोमिनेटिंग वुमेन के साथ रह रहा था जिसका नाम था ब्लॉडवेन। फिर वो सोचते हैं डेनी के बारे में जो कि अपनी वाइफ के बिना ही रह रहा है और वो बहुत ज़्यादा ही खुश नहीं रहता। तो इन सभी चीज़ों की वजह से उनके दिमाग में एक उलझन सी, एक जंग सी छिड़ गई थी। फिर वो सोचते हैं, वो विश करते हैं कि ये जो शादी का बंधन है ये बहुत ज़्यादा ही चीयरफुल होता है और इसमें एक आदमी को पीस और कंपेनियनशिप जो है वो गारंटेड होता है।
उनके पास कोई और रीज़न नहीं था बिलीव करने का और उनके दिमाग में क्रिस्टिन की आंखें जो है वो बार बार आ रही थी। वो अनडाउटफुल थे और उनके दिमाग में, उनके हार्ट में और उनके सोल में एक कॉन्फ्लिक्ट चल रही थी। वो अपने चिन को अपने चेस्ट पर रख के रेस्ट कर रहे थे और उन्होंने अपने लेग्स को पुल किया। जब वो फायरप्लेस के सामने बैठे हुए थे तो वो कुछ मोमेंट्स के लिए एकदम शांत बैठे हुए थे और उनके दिमाग में क्रिस्टिन जो है वो चल रही थी जब तक कि ओल्ड लेडी जो है वो आ नहीं जाती। तो जो ओल्ड लेडी है वो डॉक्टर के पास आती है और वो उन्हें बताती है कि सुजैन जो है वो बहुत ज़्यादा ही परेशान है अपने कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन को देखते हुए और वो कह रही है कि वो एनेस्थेशिया भी नहीं लेगी क्योंकि ये उसके बेबी को अफेक्ट कर सकता है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि एनेस्थेशिया जो है वो एक ऐसा इंजेक्शन होता है जिसे किसी को दिया जाता है तो उसका जो बॉडी पार्ट्स है वो सुन्न हो जाता है और ताकि उसे दर्द का एहसास ना हो। फिर जो ओल्ड लेडी है वो डॉक्टर से कहती है कि वो कितने दिनों से इस बेबी का इंतज़ार कर रही है और फिर वो खुद को करेक्ट करते हुए कहती है कि वो सभी कितने दिनों से इस बेबी का इंतज़ार कर रहे हैं। और जब वो ये सब कुछ डॉक्टर से कह रही थी तो उसकी आंखों में एक चमक सी थी। तो जो डॉक्टर है वो अपनी सारी चिंताओं को किसी तरह समेटते हैं और वो अपने माइंड को क्लियर करते हुए और वो ओल्ड लेडी को एश्योर करते हैं कि ये जो एनेस्थेशिया है ये ना तो बेबी को हार्म करेगा और ना ही उसकी मदर को, वो दोनों एकदम ठीक रहेंगे। कि तभी उनको एक आवाज़ सुनाई देती है, जो मिडवाइफ है वो बुलाने लगती है। एंड्रयू जो है वो देखते हैं कि ऑलरेडी थ्री थर्टी हो रहा था और अब उनको अपना जो प्रोसीड्योर्स है उसको चालू करना था। तो वो दोनों ऊपर जाते हैं, बेडरूम में अपस्टेयर्स जाते हैं। तो डॉक्टर एंड्रयू को ऑलमोस्ट एक घंटे लग गए सर्जरी करने में और ये सर्जरी काफ़ी ही टफ था उनके लिए। तो जब सुबह की पहली किरण जो है वो विंडो के एक कॉर्नर से अंदर आती है तो मॉर्गन का जो बेबी है वो तब जन्म ले चुका था। अनफॉर्चुनेटली जो बेबी था वो बहुत ज़्यादा ही कोल्ड था, ठंडा था और स्टिल था, यानी कि उसमें कोई मूवमेंट नहीं हो रहा था, यानी कि जो बेबी है वो कोई मूवमेंट नहीं शो कर रहा था। तो जब डॉक्टर उस लाइफलेस चाइल्ड को देख रहे थे, यानी कि उस बेबी को देख रहे थे जिसमें जान नहीं था, तो उनके अंदर एक कपकपी सी हो रही थी, यानी कि उनके अंदर एक शिवरिंग सी हो रही थी। बेबी का जो फेस था वो थोड़ा सा गर्म था क्योंकि डॉक्टर ने जो एफर्ट्स लगाए थे उसकी वजह से, लेकिन उसका जो बॉडी था वो पूरा ठंडा था और वो बहुत ज़्यादा ही भयानक था।
मोर ओवर जो डॉक्टर है वो बहुत ज़्यादा ही कंफ्यूज थे और वो चूज़ नहीं कर पा रहे थे। उनको समझ में नहीं आ रहा था कि वो पहले बेबी को देखे या फिर मदर को देखे। वो कॉन्शियसली डिसीजन जो है वो नहीं ले पा रहे थे। तो वो जल्दी से डिसाइड करते हैं कि पहले वो मदर को देखेंगे और वो उस चाइल्ड को नर्स को दे देते हैं। सुजैन जो है वो अनकॉन्शियस पड़ी हुई थी क्योंकि एनास्थेशिया का जो इफ़ेक्ट था वो अभी भी उसके अंदर था और उसका जो पूरा बॉडी है वो बहुत ज़्यादा ही वीक हो गया था, उसके अंदर कोई जान नहीं था। तो जो डॉक्टर है वो अपना पूरा एफर्ट लगा देते हैं उसको इस सिचुएशन से बाहर लाने में। तो वो जल्दी से अपना मेडिसिन का जो ग्लास है उसे तोड़ते हैं सिरिंज को फिल करने के लिए और वो उसके अंदर इंजेक्ट कर देते हैं। वो एकदम टायरलेसली काम कर रहे थे उसके सेंसेस को वापस लाने में। तो आफ्टर अ मोमेंट जब डॉक्टर को एश्योर हो जाता है कि अब वो सेफ़ है और उसका जो बॉडी है वो अपना स्ट्रेंथ रिगेन करने लगता है, तो वो अपना अटेंशन जो है वो अब चाइल्ड की तरफ कर देते हैं। फिर एंड्रयू जो है वो हिचकिचाते हुए मिडवाइफ से कहते हैं कि चाइल्ड कहाँ है, वो बेबी कहाँ है। तो मिडवाइफ जो है वो एंशियस हो जाती है और वो कहती है कि कहाँ है चाइल्ड। फिर वो कहती है कि उसने उस चाइल्ड को, उस बेबी को बेड के नीचे रखा है। तो बिना टाइम वेस्ट किए जो एंड्रयू है वो बेबी को बाहर निकालते हैं। वो बेबी जो है वो एक बॉय था और वो एकदम परफेक्ट शेप में था एंड विथ फ्लॉलेस स्किन, यानी कि उसके स्किन पर कोई दाग नहीं था। उसका जो बॉडी था वो वार्म था और उसका जो स्किन है वो एकदम सॉफ्ट था। उसका जो हेड था वो उसके वीक नेक पर लगा हुआ था, यानी कि उसके कमज़ोर गर्दन पर लगा हुआ था उसका सर। और उसका जो लिम्स था, उसके जो लिम्स थे वो बोनलेस लग रहे थे, because उसका जो बोन्स था वो बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट था, इसलिए उसके जो लिम्स थे वो बोनलेस लग रहे थे। तो अभी भी जो एंड्रयू है वो बेड की तरफ झुके हुए थे बेबी को निकालने के लिए और वो उस चाइल्ड को ग्लैड कर रहे थे, यानी कि घूरे जा रहे थे और वो उस चाइल्ड को घूर रहे थे, देख रहे थे। उन्होंने उसे ऑब्जर्व किया और उन्होंने सोचा कि ये इतना वाइट क्यों है। वो सोच रहे थे कि ये बेबी इतना वाइट क्यों है। तो जो डॉक्टर है वो जानते थे कि ये ऑक्सीजन की कमी की वजह से हो सकती है, क्योंकि इससे पहले उन्होंने ऐसा सिमिलर केस देखा था। तो वो अब फोकस्ड हो जाते हैं इसके ट्रीटमेंट पर और वो जल्दी से खड़े हो जाते हैं और वो इंस्ट्रक्ट करते हैं नर्स को कि एक ठंडा पानी लेकर आओ और एक गर्म पानी लेकर आओ सेपरेट टब्स में। तो नर्स जो है वो हिचकिचाती है कुछ मोमेंट के लिए और वो सोचती है कि ये सारे एफर्ट जो है वो यूज़लेस है, बट जो डॉक्टर थे उनको भरोसा था तो वो उस पर चिल्लाते हैं और वो कहते हैं कि जल्दी से लेकर आओ। तो जब वो जाती है जो डॉक्टर उसे लाने के लिए बोले थे उसको लाने के लिए, तो जो एंड्रयू है वो एक ब्लैंकेट निकालते हैं और उस पर बेबी को लेटा देते हैं।
और वो उस पर एक यूनिक रेस्पिरेशन मेथड परफॉर्म करते हैं उस बेबी के ऊपर। अब नर्स जो है वो आइटम्स को लेकर आती है जो डॉक्टर ने उसे लाने के लिए बोला था और वो अपना प्रोसीड्योर जो है वो तुरंत चालू कर देते हैं। तो एक बेसिन में उन्होंने ठंडा पानी रखा और दूसरे में उन्होंने गर्म पानी रखा और उसका टेम्परेचर उतना ही था जितना कि बेबी जो है वो बियर कर पाए। उसके बाद वो बेबी को डिप कर रहे थे उन दोनों बेसिन्स में एक बार एक बार करके, और वो कंटिन्यूअसली ये किए जा रहे थे। पूरे पंद्रह मिनट बीत चुके थे और पसीना जो है वो एंड्रयू की आंखों से निकल रहा था। उनके जो स्लीव्स थे वो पानी से भीग गए थे और वो एकदम हाँफ रहे थे और सांस ले रहे थे, लेकिन जो बेबी है वो उसके बॉडी से कोई भी सांस बाहर नहीं आ रही थी, यानी कि जो बेबी है वो ब्रीथ नहीं कर रहा था। अब जो डॉक्टर है वो सोचते हैं कि वो फेल्ड हो गए हैं और सडनली उनकी जो सारी आशाएं थी वो एकदम फेड होने लगती है। वो फील कर पा रहे थे कि जो नर्स है वो उनकी तरफ घूरे जा रही थी डिसहर्टेंड के साथ, यानी कि वो बहुत ज़्यादा ही टूट चुकी थी, दुखी थी और वो उनको घूर रही थी। वहीं दूसरी तरफ मिसेस मॉर्गन की मदर थी जिन्होंने एक भी वर्ड नहीं बोला और उनकी आंखें जो है वो डॉक्टर को घूरे जा रही थी। तभी उनको याद आता है कि कैसे मिसेस मॉर्गन ने डॉक्टर को कहा था कि वो इस बेबी को कितने दिनों से इस बेबी का इंतज़ार कर रही हैं और वो इस बेबी को इस दुनिया में आते हुए देखना चाहती है। तो इतने सारे स्ट्रगल के बाद जो फ्लोर है वो एकदम गीला हो चुका था और डर्टी हो गया था। तो जो डॉक्टर है वो टॉवल से स्लिप करके ऑलमोस्ट गिरने वाले होते हैं और जो बेबी है वो उनके हाथ से गिरने वाला होता है। जो बेबी था, जो चाइल्ड था, वो भी एकदम गीला हो चुका था और उसको यहाँ पर एक वाइट फिश से कंपेयर किया जा रहा है। तो जो मिडवाइफ है वो डॉक्टर के सामने आती है और वो एकदम सॉफ्ट वॉइस में उनसे कहती है, ये सब कुछ बंद कर दीजिए क्योंकि जो चाइल्ड है वो स्टिल बॉर्न है। तभी एक मिराकल होता है और जो बेबी एंड्रयू के हाथ में था उसका लिटिल चेस्ट जो है वो ब्रीथ करने लगता है और उसका जो शरीर है वो गर्म होने लगता है। इसकी वजह से जो एंड्रयू है वो अपने घुटनों पर बैठ जाते हैं, यानी कि वो एकदम वीक सा फील करते हुए घुटनों पर बैठ जाते हैं। तो ये जो फीलिंग था जब लिटिल बेबी जो है वो उनके हाथों में ब्रीथ करने लगता है, तो इस फीलिंग की वजह से जो डॉक्टर एंड्रयू है वो ऑलमोस्ट बेहोश होने वाले थे, फेंट होने वाले थे। तभी जो डॉक्टर एंड्रयू है वो बेबी के ऊपर अपने डबल एफर्ट्स के साथ काम करने लगते हैं ताकि जो बेबी है वो डीपली सांस ले सके, डीपली ब्रीथ कर सके।
तो जब वो हाँफ रहे थे और बेबी को देख रहे थे तभी बेबी के नोज़ से एक छोटा सा बबल फॉर्म होता है म्यूकस का और उसका जो पेल स्किन है वो पिंक कलर में बदल जाता है और उसका जो बॉडी है वो अब लाइफलेस नहीं था। अब इसके बाद जो बेबी है वो रोने लगता है। तो जो नर्स है वो प्रेयर गाने लगती है और उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। तो जो एंड्रयू है वो चाइल्ड को नर्स को देते हैं और वो अब बहुत ज़्यादा ही वीक और टायर्ड फील कर रहे थे। जो रूम था वो बहुत ज़्यादा ही मेस हो चुका था। सारे जो इक्विपमेंट्स थे, blankets, towels, basins, solid instruments, syringe, kettle, ये सारे टेरिबल स्टेट में थे। जो मदर थी यानी कि जो बेबी की मदर थी वो अभी भी बेड पर पड़ी हुई थी क्योंकि एनास्टेशिया का इफेक्ट अभी भी था। और सुजैन की जो मदर थी वो एक जगह खड़ी होकर कॉन्स्टेंटली प्रेयर गाए जा रही थी। तो एंड्रयू जो है अब वो अपने स्लीव्स को अनफोल्ड करते हैं। उन्होंने स्लीव्स को जो फोल्ड किया हुआ था तो उसको अनफोल्ड करते हैं और वो अपने जैकेट को लेते हैं और वो नर्स को इन्फॉर्म करते हैं कि वो अपना बैग जो है वो बाद में लेंगे। फिर वो किचन से एक छोटे से रूम की तरफ जाते हैं डाउन स्टेयर्स और वहाँ पर वो एक ग्लास ऑफ वाटर लेते हैं। फिर वो अपना कोट और हैट लेकर बाहर की तरफ चले जाते हैं। बाहर उन्हें जो मिलता है तो वो जो से कहते हैं कि अब सब कुछ फाइन है, सब कुछ ठीक है। वो सुबह के पाँच बज रहे थे तो इसलिए बाहर उतना लाइट नहीं था। तो जब वो अपने घर की तरफ वॉक कर रहे थे तो कुछ और लोग जो है वो जा रहे थे जो कि अपने नाइट शिफ्ट से लौटे थे। तो जब वो चल रहे थे तो उनके पैरों के जो आवाज़ है वो इको कर रहे थे और उनके माइंड में सिर्फ एक ही चीज़ चल रही थी, उनका जो हर्ट था। तो उनके अंदर से, उनके दिल के अंदर से कुछ ऐसे विचार आ रहे थे, उनको ऐसा लग रहा था कि उन्होंने कुछ पा लिया हो। तो ये था हमारा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए खुश रहिए, हंसते रहिए।